यह है Realme का GT Neo 3T जिसका वीडियो आपने पहले भी देखा है बट आज इस फोन का कुछ प्रोडक्ट यानि SSG लेकर है जो कि टेंपर गलास है और बैककोर बगेरा है क्योंकि आए दिन कभी कभी टेंपर गलास टूट जाते हैं बैककोर खराव हो जाते हैं तो चेंज करने की ज़रूत परती है और मैं जब वीडियो देते हूं आपके कमेंट आते हैं कौन सा बैककोर या टेंपर गलास यूच कर रहे हो इसलिए मैं कोसिस करते हूं कि डेडिकेटेड वीडियो दे दू ताकि आपको पसंद आए तो आप बाई कर लो अदवाज मर्जी आपकी है तो अगर आपको अच्छा लगता है तो लिंक मिल लागा डिस्क्यूशन में तो चलिए आज की सेट अप को सुरू करते हैं और कम्प्लीट फिनिश करके देखते हैं कि फोन का लुक कैसा आता है अगर हम बैक और अप्लाइ करते हो अगर तो आप देख से तो एक मैं यहां पर अप्लाइ कर रखा हूं जो कि यहां से हलका सा क्रैक हो चुका है और यहां पर आपको साइट पता बहर नहीं चल रहा कि मैंने कोई टेमपर गलास लगा रखा है क्योंकि इस टैप पर जो टेमपर गलास होते हैं फुली प्रोटेक्शन देते हैं एज टू एज और लगता भी नहीं है कि आपने लगाना चाहते हो तो प्लेलिस चेक आउट कर सकते हो क्योंकि मैं हमेशा रिकमंडेट करते हूं टेमपर गलास बैक स्कीन उसके बाद बैक कवर मन होतो लगाओ और जबाज मत लगाओ क्योंकि जब आप बैक कवर अपलाई करते हो ना तो अंडर डर्श चले जाते हैं और आपके बैक पैनल पर बहुत ज़्यादा स्क्रेच डाल देते हैं जो कि ठीक नहीं होते और एक्चेंज या रिसेल वैल्यू खत्म से हो जाती है जो बैक को रखते हो या नहीं मर्जी आपके लेकिन बैक स्कीन इंपोर्टेंट है चैया आप लोकल लगा लो या कोई हो गया इसे मैं रिमूफ कर देता हूं तो जो मैं टेंबर गला से भी लगाने वालो ना यहीं सेम लगा हुआ था मेरे पास पहले से भी काफी लंबे टाइम से था बट फोन को पर फोन रखने के पाद एक क्रैक हो गया था तो देख से तो कितने अच्छी तरीक इसे फिक्स है नहीं न अब यहां पर सब कुछ एज-टो-एज मिला कि इसे फिनिस करना है यानि रख देना है यहां पर आप देख सेते हो मैंने इसे रख दिया है और धीर देख के बबल्स आटो है जो रिमूफ हो रहे हैं तो जो सही टेंपर गलास होता है परफेक्ट उसमें आटो ब फ्रेस करके निकालना परता है जैसे कि यहां पर कॉर्णर पर देख सते हो फ्रेसदी निकल गया बीच में है तो इससे आप जींको दिखाई देंगे बाव Ist टाइम के बाद लॉंग टाइम के बाद ऑटो है जो यह बंद हो जाते हैं या फिर हलकी हो जाते हैं जो कि आपको साइद दिखाई भी ना दे बाद में तो जितना ज़ाद आपका डिस्प्लेई क्लीन होगा उतना इफनी से आपका ज़र टेंपर गलास अपलाई हो पाएगा आप देखो सेम यह है आपको साइद इसका टेंपर गलास का एज भी पता नहीं चल रहा होगा काफी सही तरीकी से प्रोटेक्शन है जो आपको यह देता है तो इस तरीकी के टेंपर गलास अक्सर में प्रिफर करता हूँ आपको पसंद आए तब बाई कर सकते हो कि इसे तो अदरवाज मैं तो ज्यादा यूज नहीं करता नहीं प्रिफर करते हूँ बैक कवर लेकिन अगर आपका फोन गिरता रहता है तो आप लगा सकते हो अलगलग टैप के आपको अलगलग के टेगरिक है जो बैक और मिल जाएंगे इनके साइट के उपर जिसका लिंक आपक कर सकते हो तो यह भी फिलाल बैक करें वाइट के लर का जहां पर आप देख सकते हो किस तरी किसे कट बनाए गए हैं कैमरा अगए रखा तो इसे हम अप्लाई कर लेते हैं तो यहां पर बस रखना है और हलका सा प्रेस कर दिना है यह हो गया पूरा फिनिस तो कुछ इस तरी कवर के जो वॉल्म बटन्स वाले होते हैं इरिया वह काफी ज़्यदा हाड रहते हैं जिसके वैसे आपका फिचल बटन डैमेज होने का चांस रहता है कि परसनली मेरे साथ ऐसा हो चुका है तो जब भी आप कोई बैक करते हो ना तो उसमें ज्यादा कुछ चेक मत करना लेक इससे सेट अफ का वीडियो अगर आपको पसंद आया तो आप बाई कर लेना और हाँ आप कोई भी टाइप का बैक और अपलाई करते हो तो यह जो मैंने टेंपर क्लास लगाए ना यह परफेक्टली रहता है ऐसा नहीं कि रिमूव हो जाएगा तो उसके लिए टेंशन मज लेना okay thanks for watching bye